नमस्कार, स्वागत है। आप देख रहे हैं manchaha news. मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। आज हम विशेष मेहमान से मिलाने वाले हैं क्योंकि दरअसल आज दस जुलाई है और दस जुलाई की खास मान्यता इसलिए मानी जाती है क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ के जन्मदाता, जहां से भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में गान बजान शुरू होता है, जी हां, भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ के शेक्सपियर कहे जाने वाले bhikhari Thakur जी का पुण्यतिथि है और तिरासी साल के उम्र में उनकी जो यात्रा थी इस दुनिया को छोड़कर चले गए। तब से भोजपुरी इंडस्ट्रीज लगातार आगे बढ़ती रही है। हमारे साथ आज bhikhari Thakur ड्रामा स्कूल के जो एक रंगमंच है उसके सर क्या है?
रंग यात्रा।
रंग यात्रा है उसके संस्थापक हैं, तो उनसे चलिए हम आज बात करते हैं, जानते हैं कि किस तरह से अपने नज़रिए से भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ को क्या देखते हैं। साथ ही जब उनके सिख भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में रही तो आपके कलाकार उन चीज़ों को किस तरह से मानते हैं, उन सब विषयों पर हम खुल के बात करते हैं। सर सबसे पहले बहुत स्वागत है, कैसे हैं आप?
अ, अच्छा हूँ, ठीक हूँ। और जो आपने बताया ये रंग यात्रा एक सांस्कृतिक टीम है।
जी जी।
अ, Bhikhari Thakur school of drama की सांस्कृतिक टीम है रंग यात्रा। और रंग यात्रा पिछले बीस वर्षों से रंगमंच के क्षेत्र में विभिन्न जगहों पर अपना कार्यक्रम प्रस्तुत करती है। और जैसा कि आपने बताया कि आज का बड़ा महत्वपूर्ण दिन है और इसलिए खास है क्योंकि भोजपुरी को और bhikhari Thakur जो भोजपुरी के शेक्सपियर कहे जाते हैं, उनका आज पुण्यतिथि है।
जी।
अठारह जुलाई दस जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर में उनकी मृत्यु हुई थी।
मृत्यु हुई थी।
हाँ, तो आज हम लोग उनको याद करते हैं, विशेष रूप से याद करते हैं क्योंकि उनका बहुत बड़ा योगदान है। और और जो आज हम देख रहे हैं कि भोजपुरी में भोजपुरी में जो आजकल हम अश्लीलता को देख रहे हैं, bhikhari Thakur कभी अश्लीलता को आगे लेकर नहीं चला, कभी उन्होंने उन्होंने हाँ बढ़ावा नहीं दिया।
जी। बढ़ावा नहीं दिया।
और उन्होंने सबसे उनका जो सबसे खासियत था, उनका विश्वास अपने कला और शिल्प पे था।
जी।
वो कहने का अंदाज भी था, उनके पास कंटेंट भी था और लोगों को अच्छा लगता था। आप समझ सकते हैं कि जिस समय काल में वो उनका जन्म होता है और वो तीस साल के उम्र में अपनी मंडली तैयार कर लेते हैं और वो और उसके बाद विभिन्न जगहों पर वो कार्यक्रम करते हैं।
हम्म।
और उस समय तो लड़कियां थी नहीं, लड़का ही था जो उनके नर्तक के रूप में काम करता था।
जी।
और ऐसे विषय वस्तु आप ऐसा समझ सकते हैं कि उस ज़माने में अगर पहले के दौर में देखेंगे तो नाटक होता था, लेकिन वो क्रांतिकारी नाटक, डाकू का नाटक और कुछ उस तरह के घटना पर आधारित नाटक था। इनके आने के बाद एक सामाजिक नाटक शुरू हुआ और सामाजिक आंदोलन के तौर पर इनको देखा जा सकता है।
जी।
और चूँकि इनमें सबसे जो खासियत थी कि ये ऑब्जर्व बढ़िया करते थे किसी चीज़ को, तो वो समाज में जो हो रहा था, जैसे आप उनके नाटक बेटी बेचवा देख सकते हैं।
हुँ।
बेटी बेचवा में क्या था कि छोटे-छोटे बच्ची को बड़े-बड़े पैसा वाले बुज़ुर्ग में भी अपना शादी कर लेते थे, छोटे-छोटे बच्चे से बच्ची से शादी करते थे।
जी।
जब बच्चियाँ जवान होती थी तब तक वो बुज़ुर्ग गुजर जाते थे।
हुँ।
ये समाज का जो कुरीति कुरीति था उस ज़माने में, इसको कैसे वो ये उसको ख़त्म करने की प्रयास करते हैं।
हुँ।
उनके पास एक हथियार था, वो सांस्कृतिक हथियार था। इसलिए जब से Bhikhari Thakur school of drama और रंग यात्रा या बीस वर्षों से हम लोग इस बात की कोशिश में लगातार पुरजोर प्रयास कर रहे हैं। कुछ लोग हैं जो bhikhari Thakur को मंदिर में बैठाने में लगे हुए हैं कि वो दैविक गुण था।
जी।
मैं कहता हूँ और हम लोग Bhikhari Thakur school of drama और रंग यात्रा ये हमेशा इसका प्रयास किया है कि bhikhari Thakur एक सांस्कृतिक योद्धा थे। वो सांस्कृतिक आंदोलन चलाते थे, समाज के चीज़ों को देखते थे, उसी को वो प्रदर्शित करते थे, उन्हीं के समाज में, उन्हीं के साटे पर जाते थे, शादी ब्याह में जाते थे और उन्हीं उन्हीं के कार्यक्रम में समाज में जो घटित हो रहा था उन्हीं को प्रस्तुत करते थे।
जी।
जबकि उस समय में सामंती समाज ज़्यादा था और वहाँ पे जो घटित होता था उसको आप सीधे कह कहते तो शायद हो सकता है कि उस पर आप पर आक्रमण हो सकता हो सकता था। लेकिन इनके पास जो विधा था, उस विधा के माध्यम से इनकी जो कला थी, इनका जो शिल्प था, उसके द्वारा लोगों को आनंद आता था और लोग कुछ सीख भी लेते थे।
जी।
तो ये था bhikhari Thakur का, जो अश्लीलता नहीं था लेकिन समाज को बहुत कुछ देते थे।
जी। सर जिस तरह से दौर बदली है भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ को आप देख रहे हैं काफ़ी करीब से धीरे धीरे बदलाव हो रही है लेकिन इसी इंडस्ट्रीज़ के लोग bhikhari Thakur को ना ही जन्मतिथि पर याद कर रहे हैं ना पुण्यतिथि पे याद कर रहे हैं। क्या कारण क्या रह रहा है भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ इतनी पिछड़ती जा रही है और वैसे लोगों को ही याद नहीं किया जा रहा है जो जन्मदाता हैं इस इंडस्ट्रीज़ के?
ये बड़ा दुर्भाग्य है, क्योंकि जिस भोजपुरी से आप खा रहे हैं, करोड़ों कमा रहे हैं, और आप भोजपुरी में जो पहले इतने सारे कुछ देकर चले गए हैं, bhikhari Thakur का देखिएगा, उसके हर गेय है, हर गीत है, वो इतने लोकप्रिय हुआ करते थे और उसी चीज़ों को इन लोग नए रूप में, अश्लीलता के रूप में प्रस्तुत करते रहते हैं।
जी।
इनके पास ज्ञान नहीं है, ये पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, ये सिर्फ नाच गाना जानते हैं और ये जो डीजे का एक दौर शुरू हुआ है उसमें कूद फान जानते हैं।
जी।
इससे ज़्यादा ये आगे नहीं करना चाहते हैं और करना भी नहीं चाहते हैं और होने देना भी नहीं चाहते हैं। तो जो अच्छे लोग हैं इस दौर में, अच्छे लोग भोजपुरी में आने की ज़रूरत है।
जी।
जो पढ़े लिखे लोग हैं वो आएंगे और वही लोग ये बचा पाएंगे। और ये लोग क्या है, अपने गा भी लेते हैं अश्लील गीत और कल होकर अपने ही विरोध करते हैं।
जी।
अब कौन किसको समझा रहा है ये बड़ा मुश्किल है। अब सब लोग गा गा करके पैसा कमा लिया है और आज वही लोग गा भी रहे हैं और वो लोग विरोध भी कर रहे हैं।
जी।
अब हमको समझ नहीं आता है कि कौन किसको गलिया रहा है।
तो ये बड़ा दुर्भाग्य है कि भोजपुरी को अश्लीलता का पर्याय मान लिया गया, जबकि भोजपुरी हमारा अब 20-22 करोड़ लोग हैं जो भोजपुरी बोलते हैं, भोजपुरी समझते हैं।
जी, जी।
भोजपुरी की अपनी मिठास है। हम लोग हमारा घर वैशाली जिला है, हम भोजपुरी भाषी नहीं हैं, लेकिन भोजपुरी भोजपुरी की समझ अच्छी है।
हुँ।
हम लोग नाटक भोजपुरी में करते हैं, तो भोजपुरी के अंदर जब घुसते हैं तो लगता है कि यार क्या आनंद है इसमें, और इन लोगों ने अश्लीलता को ही आनंद बना दिया है।
हुँ।
तो ये जब तक लोग अच्छे लोग, पढ़े लिखे लोग, और दूसरा कि समाज को भी जागरूक होना होगा, सरकार को भी जागरूक होना होगा, ऐसे चीज़ों का, ऐसे राइटर का, ऐसे गाने वाले को प्रतिबंध लगने की ज़रूरत है। ये समाज आज आज आप समाज गांव में जाइएगा तो लड़कियां को निकलना बड़ा मुश्किल है। वो निकल के जाती है, आप समझिए कि वो बच के आ जाती है, ये अपने आप को किस्मत वाले हैं, नहीं तो समाज में निकलना मुश्किल है।
जी।
आप ट्रैक्टर चलते कुछ गाना गा रहे हैं, आप ये टेम्पू पर चलाते कुछ गाना गा देते हैं, ऐसे ऐसे गीत गाते हैं कि आप सुन नहीं सकते हैं, और उस समाज के लोग हैं।
जी।
तो ये बढ़ावा भी समाज के रूप में मिलता है। समाज को भी इसका विरोध करना चाहिए, सरकार को भी इसको प्रतिबंध करना चाहिए, और जो ऐसे गायक गायिका है उसको भी इस पर अपने आप को समझते हुए रोक लगानी चाहिए, और अच्छे राइटर, अच्छे गायक कलाकार को यहाँ आने की ज़रूरत है, तभी ये बच पाएगा।
जी। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। सर 8वीं अनुसूची को लेकर हमेशा से भोजपुरी को एक विवाद रही है, लोग बहुत अपना कोशिश किए हैं लेकिन अभी भी जोड़ी नहीं जा सकी है। कारण क्या रह रहा है कि 8वीं अनुसूची में भोजपुरी को नहीं जोड़ा जा पा रहा है या फिर यहाँ के लोग उस तरह से आंदोलन या फिर सरकार से अपनी माँग नहीं रख पा रहे हैं कि हाँ, इस अ, भाषा को भी 8वीं अनुसूची में जोड़ा जाए ताकि बहुत सारी चीज़ें बहाल हो, बाहर के लोग आएँ हमारे यहाँ पे फ़िल्में बनाएँ, यहाँ पे टूरिस्ट क्षेत्र बने ताकि फ़िल्मों का बढ़ावा हो, रोज़गार बढ़े। तो इन सब क्षेत्रों में क्या करना चाहिए भोजपुरी के लोगों को ताकि उन चीज़ें सब मिल जाए?
अब भोजपुरी से ही, भोजपुरी के गायक है मनोज तिवारी, भोजपुरी के गायक अभिनेता है रवि किशन जी, अभी ये दिनेश लाल यादव जी भी गए हैं, आने वाले समय में कई लोग हैं, कल्पना भोजपुरी गाकर ही उसका नाम है, और ये मालिनी अवस्थी जी भी हैं, सारे लोग भोजपुरी के लोग हैं। सरकार उनकी है, बड़ी सबसे आश्चर्य की बात है, और फिर भी वो आठवीं अनुसूची में नहीं अभी तक हो रहा है। तो अब इसको क्या बोल, दुर्भाग्यपूर्ण ही कहा जा सकता है कि ये नहीं हुआ है।
बिल्कुल।
लेकिन मैं समझता हूँ कि आठवीं अनुसूची में होना एक काम है, भोजपुरी समृद्ध अपने आप है, भोजपुरी समृद्ध भोजपुरी लोगों के बदौलत है, और ये आठवीं अनुसूची में आज न कल सरकारों को करना ही होगा, और नहीं करते तो भी हमारा भोजपुरी कोई ऐसा नहीं है कि भोजपुरी में कुछ घट गया है, लेकिन सरकार को इसकी पहल करते हुए इसको जल्दबाजी से कर लेना चाहिए, ताकि लोगों में जो एक एक अंदर से जो जो भी असमंजस है वो लगे कि नहीं सरकार भी इस चीज़ को मान्यता दे रही है।
जी।
क्योंकि होता क्या है कि सरकार जब मान्यता देती है तो पूरी दुनिया उसको जानती है कि हाँ भाई भोजपुरी एक भाषा है। और आप क्या समझ सकते हैं, पूरे बिहार समझ लीजिए, यूपी समझिए, झारखंड समझिए, आधा बंगाल समझिए और मध्य प्रदेश के कुछ भाग समझिए, नेपाल समझ लीजिए, ये सारे भोजपुरी के लोग हैं।
जी।
और तब हम भोजपुरी को आठवीं अनुसूची में और किसी सरकार नहीं कर रही है, मतलब चाहे वो कांग्रेस की सरकार हो, चाहे बीजेपी की सरकार हो, तो ये ये अब दबाव के कारण इन लोग ये लोग जो गए हैं शायद कुछ करेंगे भोजपुरी के लिए, तो अगर कर देते हैं तो ये हमको लगता है कि अब हो जाना चाहिए।
किसी से। जी।
इसमें बहुत if but का मामला नहीं है, अब कर देगा लोग।
जी, जी। सर सवाल रहा है कि जोड़ा नहीं गया, लेकिन मान लीजिए अगर जोड़ दिया जाए, अगर गवर्नमेंट की जो पहल है वो सफल हो जाए, जोड़ दिया जाए, तो फिर फ़ायदे क्या होंगे? ज़रा हमारे दर्शकों को भी बताएँ कि 8वीं अनुसूची में जब भोजपुरी को जोड़ दिया जाएगा, तो उसके बाद क्या-क्या फ़ायदे होंगे?
सरकार जब कोई काम करती है तो उसका मान्यता मिल जाता है।
जी।
तो एक तो क्या है कि अभी जैसे आ, हम बिहार के हैं तो बिहार में आ, जो भाषाएँ हैं, तीन मुख्य भाषा है, मगही है, मैथिली है और भोजपुरी है। आप समझ सकते हैं कि मैथिली को कब कर दिया गया, आठवीं अनुसूची मैथिली है ऑलरेडी, जबकि मैथिली का भी क्षेत्र बड़ा है, लेकिन हमको लगता है कि उससे बहुत बड़ा क्षेत्र है ये भोजपुरी का।
जी।
तो सरकार जब कोई चीज़ का ओन करती है ना तो उसका मान्यता होता है। तो वो क्या होगा कि उसके उसके द्वारा जब देश विदेश में विदेशों के लोग भी जानते हैं, और आप भी इस बात को जान रहे हैं कि कई विदेशों में भी भोजपुरी बोली जाती है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो हमको लगता है कि सरकार के अंदर क्या मामला फंसा हुआ है नहीं मालूम है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी मान्यता मिल जाएगी और इस इंडस्ट्री में बाहर के लोग आना शुरू कर देंगे, क्योंकि अभी इन्वेस्टमेंट नहीं है भोजपुरी इंडस्ट्री में, अभी कोई खास इन्वेस्टमेंट नहीं है और लोग बाहर के लोग इसमें पैसे नहीं लगा रहे हैं, क्योंकि इसमें कोई विषय वस्तु भी उस तरह से नहीं बन पा रहा है।
जी। जी।
तो हमें समृद्ध करने के लिए सरकार के स्तर से ये आठवीं अनुसूची में होना ही चाहिए और लोगों को भी बढ़ चढ़ कर अपने भोजपुरी चीज़ों को बचाने के लिए भाग लेना चाहिए और हिस्सेदारी निभानी चाहिए।
जी, जी। सर लास्ट और एक और आखिरी सवाल हम आपसे कर लेते हैं। जिस तरह से भोजपुरी का दौर बदल रहा है, bhikhari Thakur जिस तरह से उन्होंने शुरुआत किया था, लौंडा नाच अभी भी कहीं-कहीं गाँव में होता है। भोजपुरी में सर और क्या बदलाव होने की ज़रूरत है? जिस तरह से हम अ, अक्सर ही कहते हैं कि भोजपुरी हमारी मातृभाषा है और साथ ही इसको माता का दर्जा भी दिया गया है। तो क्या-क्या चीज़ें बदलाव करनी चाहिए यहाँ के कलाकारों को ताकि उस सभ्यता और संस्कृति को अभी भी बचा के रखा जा सके?
bhikhari Thakur कभी भी गवर्नमेंट ऐड पर निर्भर नहीं रहा है। तो होता क्या है कि गवर्नमेंट के ऐड के द्वारा अगर नाटक करते हैं तो आप गवर्नमेंट की बात को प्रचारित करेंगे। bhikhari Thakur समाज की चीज़ों को लाकर, कुरीतियों को ला करके समाज में जो छुआछूत था, जो ब्राह्मणवाद था, जो एक शोषण था, जो गरीबी था, वह अपने नाटक का विषय वस्तु बनाए। इसलिए लोगों के दिलों में वो छा गए, लोगों को अच्छा लगा क्यों? क्योंकि उन्हीं के चीज़ को प्रस्तुत कर रहे थे।
जी, जी।
आज क्या है कि भोजपुरी को लेकर या हिंदी को लेकर आप देख रहे हैं कि सब कुछ सेंट्रलाइज है कि शहर में कुछ हो जाता है, गाँव में नहीं होता है। हमको जिसके लिए करना है वो काम हम नहीं कर पा रहे हैं। हम शहर में कुछ रंगमंच पर सरकार कुछ पैसा देती है, प्रायोजित कर देती है तो वो लोग कार्यक्रम कर लेते हैं।
जी।
इससे नहीं होगा। जिस तरह bhikhari Thakur ने अपने मंडली को लेकर वो गांव-गांव जाते थे, गांव-गांव अपनी विषय वस्तु के साथ नाटक करते थे, उनमें सबसे पॉजिटिव पक्ष था वो कथ्य समझते थे, उनके पास शिल्प बढ़िया था, उनके कहने का ढंग बढ़िया था, वो वो उस उनके पास कंटेंट बढ़िया था। आज के जो लोग हैं, एक तो मेहनत नहीं करना चाहते हैं, एक सब जो आते हैं किसी को भोजपुरी से मतलब है नहीं, न किसी को हिंदी से मतलब है, उसको अपना ब्रांड बनने से मतलब है।
जी।
ये ब्रांड जो बनना का कि एन केन प्रकारेण मेरा मार्केटिंग हो, इसमें कोई चीज़ फ़ायदा होने वाला नहीं है और कोई चीज़ बचने वाला नहीं है। भोजपुरी को बचाना है तो bhikhari Thakur जैसे शिल्प कला और उनका जो प्रदर्शन का तरीका था, आपको उसको लेना पड़ेगा, तभी वो आप आगे बढ़ सकते हैं। कुछ समय के लिए लोग आते हैं और कुछ ब्रांड बन जाते हैं, फिर निकल जाते हैं और bhikhari Thakur टाइप का कोई लोग बन नहीं पाते हैं। और हमको नहीं लगता कि जिस, क्योंकि bhikhari Thakur खुद लिखते थे और खुद मंचन करते थे, तो उनको पूरा आइडिया था कि हमको किस रूप में प्रस्तुत करना है। ये लोग आते हैं, कुछ लोग आते हैं और वो लोग सोचते हैं कि एक दो चीज़ करेंगे और हम स्टार हो जाएंगे।
हुँ।
तो ये स्तर का मामला है, पढ़ाई का मामला है, अध्ययन का मामला है। bhikhari Thakur के जो कलाकार होते थे, आपको जब सोनपुर वगैरह में जब उनका प्रदर्शन होता था, मतलब थिएटर दूसरे ऑर्केस्ट्रा पार्टी परेशान हो जाता था कि bhikhari Thakur का नाचक फुल नाटक जो चल रहा है वो बहुत फुल हो गया, लेकिन इन लोगों का नहीं होता था। इसका कारण क्या था? bhikhari Thakur अपने कलाकार को दिन में निकलने भी नहीं देते थे। वो लौंडा नाच जिसको कहते हैं ना, लौंडा नाच bhikhari Thakur का नाच अभी नाटक को लौंडा नाच नहीं कहा जाता है।
हुँ।
कुछ लोग इसको षड्यंत्र के तहत इस बात को रखते हैं कि bhikhari Thakur ने ही लौंडा नाच लौंडा नाच करता है, ऐसा नहीं है।
जी।
bhikhari Thakur ने अपने कलाकारों को बड़ी इज्जत और सम्मान के साथ रखते थे, दिन में निकलते नहीं देते, अनुशासन बहुत रखते थे, नशा से दूर रखते थे। वो जो एक मानव का जो एक डिसिप्लिन होना चाहिए, मनुष्य का जो डिसिप्लिन होना चाहिए, वो सब मेंटेन करते थे। तब वो एक कलाकार बनता था, जब वो प्रदर्शन होता था। आजकल के क्या है, दारू पिएंगे, शराब पिएंगे, मंच पे चढ़ जाएंगे, गांजा पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, ताड़ी पीते हैं, वो सब मंच पे जाते हैं और खूब कूद लेते हैं, फान लेते हैं, वही उनका नाटक हो गया, वही कलाकारी हो गया। तो ऐसा नहीं है, आपको ये बड़ा तपस्या का चीज़ है, बहुत साधना का चीज़ है जो bhikhari Thakur करते थे। जो भी जो भी लोग भी नाटक से जुड़े हैं, जो भी लोग सिंगिंग से जुड़े हैं, जो भी कलाकार हैं, उनके लिए बहुत बड़ा सीख है कि आप उस डिसिप्लिन को मेंटेन करें, क्योंकि डिसिप्लिन रहिएगा तभी वो आप कुछ न कुछ प्राप्त कर पाइएगा।
जी।
और कीजिए, ये नहीं है कि आ, हम बनने के लिए कुछ करते हैं, बनने के लिए आप कीजिएगा तो अपने आप बन जाइएगा।
बिल्कुल।
आप करते नहीं है सिर्फ करने के कि हम कुछ बनने के लिए करें तो मुश्किल होता है, यहीं पर फंसता है मामला। तब आप एन किन प्रकरण जो सस्ती चीज़ है, जो आसानी से आप कर सकते हैं, उसी को करने में लग जाते हैं। तो अश्लीलता हो या जो भी अराजकता हो तो आसानी से बिकने का चीज़ होता है, मार्केटिंग उसका बढ़िया है तो वो बिक जाता है, तो लोगों को लगता है कि वही रास्ता ठीक है।
जी।
नहीं, ऐसा नहीं है। आपको डेप्थ में जाकर, हम bhikhari Thakur क्यों कहते हैं, यहाँ जो राहुल शंकर त्यान एक महान व्यक्ति, उन्होंने कहा कि bhikhari Thakur एक अनगढ़ हीरा है। उन्होंने कहा, कुछ लोग विद्वान हैं वो कहते हैं कि bhikhari Thakur एक शेक्सपियर हैं, भोजपुरी का शेक्सपियर। ऐसे नहीं कह सकते हैं ना, उन्होंने इस तरह के चीज़ों को देखा होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आपको बड़ा आश्चर्य होगा जानकर कि bhikhari Thakur जो नाटक यहाँ लिख रहे हैं, विदेशों के एक राइटर है ब्रेख्त, वो भी उसी नाटक को लिख रहे हैं।
जी।
कहानी सेम है, कहने का तरीका अलग है, सोच एक है।
अलग अलग
आप समझ सकते हैं कि इन इनके जो ज्ञान का स्तर है, उनके ज्ञान का स्तर, वो बहुत पढ़ा लिखा आदमी है, ये पढ़े लिखे कम है, न के बराबर साक्षर है, फिर भी इनकी सोच और उनकी सोच मिल रही है।
मिल रही है।
यहाँ बैठे हुए कोई कम्युनिकेशन नहीं है, कोई मोबाइल नहीं है, कोई यूट्यूब नहीं है, फिर ये चल रहा है। तो ये इसका मतलब ये है कि bhikhari Thakur चीज़ों को समझते थे, समाज से जो ऑब्जर्व करना है उनकी कैपेसिटी उनमें बहुत ज़्यादा थी, और यही कारण है कि bhikhari Thakur आज भी प्रासंगिक है और हर कलाकार को उनके उनके जो बताए रास्ते कम से कम उन पर तो चलें, फिर आगे क्रिएटिव करें और तब आगे बढ़ें।
जी जी। सर जाते जाते क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
bhikhari Thakur को हम आज याद तो करते हैं, और भोजपुरी को बचाने के लिए हम समाज में जो अश्लीलता का जो दौर है, जो गीत है, गाने वाले से मेरा अनुरोध है, लिखने वाले से भी अनुरोध है और सुनने वाले से भी अनुरोध है कि तीनों लोग अगर आप बंद कर देंगे तो ये सब समाज के लिए ठीक नहीं है। आप ये अश्लीलता को ख़त्म कर लीजिए, समाज भी अच्छा होगा, भोजपुरी भी अच्छा होगा और भोजपुरी में जो काम कर रहे हैं उनके लिए भी अच्छा होगा। तो यही है कि नए नए जो बच्चे हैं वो थोड़ा मेहनत करें, भोजपुरी को समझे, bhikhari Thakur को समझे, और हमेशा bhikhari Thakur का जब पुण्यतिथि हो और जन्म और जन्म दिवस हो तो कम से कम जो भोजपुरी क्षेत्र के कलाकार हैं उनको याद करें, क्योंकि उन्होंने जो जितना दे दिया है उतना ही को अगर बचा लें तो बहुत आगे निकल जाइएगा। धन्यवाद।
धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपने देखा सारी चीज़ों पे हमने बड़े बेका बेबाकी से बातें रखी, बताया किस तरह से शुरुआत थी और तिरासी सालों तक की उम्र तक उन्होंने भोजपुरी को कितना जिया है, कितना बताया है, सब कुछ इस इंटरव्यू के अंदर है। आप भी देखना, पसंद आए तो लाइक करना और कमेंट ज़रूर करके बताना कि क्या कुछ अच्छा लगा। नमस्कार।